तो दोस्तों, इस recipe को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई को गैस पर रख दी है। इसमें हम डाल देते हैं पानी। तो मैंने यहाँ पे दो कप पानी को डाल दी है। अब हम इसमें डाल देते हैं टेबल स्पून से दो टेबल स्पून cooking ऑयल। कोई भी अपने मनपसंद का cooking ऑयल यहाँ पे आप ले सकते हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं स्वाद के हिसाब से नमक। फिर हम पानी को उबलने के लिए छोड़ देंगे। पानी में उबल आ चुका है। अब हम यहाँ पे डाल देते हैं एक कप सूजी। सूजी आप मोटी या बारीक वाली कोई भी ले सकते हैं। सूजी को डाल देंगे और पकाएँगे। गैस की फ्लेम को मीडियम में रखते हुए हमें सूजी को डो बनने तक पकाना है। सूजी जो है डो बन चुका है। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और सूजी को निकाल कर साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए दूसरी प्लेट में ट्रांसफ़र करके। तब तक हम आगे का प्रोसेस करते हैं। यहाँ पे मैंने दो उबले हुए आलू लिए हैं। आलू के मैंने छिलके उतार लिए हैं। एक फोर्क ले लेते हैं और इससे हम आलू को यहाँ पे मैश कर लेंगे। आप चाहे तो ग्रेट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सारे आलू को मैश कर रही हूँ। आलू को मैश होने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक प्याज जिसको मैंने चॉप कर ली थी। साथ में डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट छोटे चम्मच से एक चम्मच। एक हरी मिर्च को काट कर डाल देते हैं। तीखा खाना पसंद है तो दो या तीन मिर्च ले सकते हैं। फिर एक चम्मच हरा धनिया डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर को डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चौथाई चम्मच चाट मसाला पाउडर और एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने ली है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा आमचूर पाउडर को डाल देंगे। साथ में स्वाद के हिसाब से नमक को डाल देंगे। इनको डालने के बाद हम आलू को इन मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये जो है स्टफिंग बनके तैयार है। बहुत ही इजी और सिंपल सा स्टफिंग। ये जो स्टफिंग है खाने में काफ़ी टेस्टी है। तो स्टफिंग जो है तैयार है, इसको साइड में रख देते हैं। अब ये जो सूजी है इसको थोड़ा सा ठंडा हो चुका है तो इसको हम यहाँ पे गूँथ लेते हैं। अच्छे से हमें सूजी को सॉफ्ट कर लेना है। तो सूजी जो है यहाँ पे मैंने अच्छे से सॉफ्ट कर ली। यहाँ से यहाँ पे मैंने दो से तीन मिनट अच्छे से गूँथ ली थी। अब एक छोटा सा पोर्शन को हाथ में उठाएँगे और इस तरह से हम इसके बॉल्स बनाएँगे। तो हमें मीडियम साइज़ के बॉल्स बना के तैयार कर लेना है। तो एक बॉल मैंने बना ली है, दूसरी वाली बॉल को भी सेम तरीके से उठाएँ बनाएँगे। तो दोस्तों ये जो recipe है बहुत ही इजी है और जब भी आपको कुछ चटपटा खाने का मन हो तब आप इसको बना सकते हैं। और इस तरह का एक हम ले लेते हैं। ये जो हम नींबू निचोड़ते हैं इस इसको ले लेते हैं और इसमें हम थोड़ा सा तेल को पहले से ग्रीस कर लेंगे और ऊपर से एक बॉल को रख देंगे, फिर हम ऊपर वाले से नीचे की तरफ प्रेस कर लेंगे। तो इस तरह से करने से क्या होता है, ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। यहाँ पे आपको हाथों से करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ज़्यादा मेहनत, कम मेहनत में ये बनकर तैयार हो जाता है। और इसको अच्छे से बंद कर देंगे तो ये बन के तैयार हो जाता है आसानी से। तो दूसरे वाले को भी थोड़ा सा प्रेस कर देंगे और ये बन के तैयार है। हाथों से हम बनाते हैं तो ये जो सूजी है चारों तरफ से फटने लगता है, थोड़ा सा मुश्किल होता है। इस तरह से करने से कोई मुश्किल नहीं, कोई झंझट नहीं, आसानी से बन जाता है। सारे बॉल्स मैंने सेम तरीके से बना ली है। तेल को मैंने पहले से गर्म होने के लिए रख दी थी। तेल मीडियम हीट है तो मीडियम हीट है तेल में हम इनको डाल देते हैं बॉल्स को और गैस की फ्लेम को भी हम मीडियम ही रखेंगे। तो यहाँ सारे बॉल्स को डालने के बाद दो से तीन मिनट तक पकाएंगे और इनको हम पलटते हुए अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है। तो दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आपसे, आप वीडियो पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, इससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा ताकि आपके दोस्तों तक, आपके फैमिली तक मेरी recipe पहुंच सके और मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिल सके, सपोर्ट मिल सके। तो यहाँ पे ये जो बॉल्स है बन के तैयार है। आप इसको चटनी या चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। आप एक बार ज़रूर से बनाइएगा। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।